All I want, all I want, me and you, and you. Been so long.
नमस्कार दोस्तों, मैं dr lalit kumar gangele आप सभी का अपने इस चैनल की एक और इंफॉर्मेटिव video में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और दोस्तों, मेरे ज़्यादातर video की तरह खासकर जो इस महीने आ रहे हैं, ये video भी है मेरे सारे उन डॉक्टर बंधुओं के लिए जो लोग प्रैक्टिस में हैं, जो होम्योपैथिक प्रैक्टिस कर रहे हैं, उन नए बच्चे बच्चियों के लिए हैं जो just they are about to pass pass out the B H M S और ये प्रैक्टिस लाइन में आने वाले हैं। और जैसा कि आप शीर्षक में देख के समझ गए और टाइटल को पढ़ के समझ गए, आज का जो ये video है ये homeopathy के अंदर, होम्योपैथिक थेरेप्यूटिक फील्ड के अंदर एक बहुत ही ज्यादा कंट्रोवर्शियल टॉपिक के बारे में है, जो कि है favorite remedy. favorite remedy, ठीक है ना। अब आप में से जो भी सीनियर प्रैक्टिशनर्स ये video देख रहे होंगे तो आप इस बारे में शायद भली भांति इस इस, इस टर्मिनोलॉजी से आप अवगत होंगे कि what is favorite remedy. और आप में से कईयों ने इसके बारे में कुछ हल्का फुल्का नॉलेज आपको होगा कि हाँ, एक आपको हल्का सा आइडिया है कि ये क्या है। और आप में से कुछ ऐसे भी होंगे जिनको बिल्कुल भी आइडिया नहीं है कि what is the favorite remedy and what is the utilization and what is the existence of this concept in the field of homeopathy. तो बिल्कुल आप चिंता ना करें, मैं इसके बारे में आपसे डिटेल में बात करता हूँ। What is the favorite remedy? Favorite जैसा कि नाम से प्रतीत हो रहा है, फेवरेट मतलब सबसे ज्यादा फेवरेट है ना, सबसे ज्यादा क्या बोल सकते हैं, फेवरेट का हिंदी क्या होगा वो आप अच्छे से समझ गए कि फेवरेट और रेमेडी मतलब दवा। तो homeopathy की फील्ड के अंदर ये एक प्रचलन में है, ये प्रैक्टिस का एक फॉर्म है, होम्योपैथिक प्रैक्टिस करने का एक फॉर्म है, जिसके अंदर कुछ प्रैक्टिशनर्स हैं, खासकर वो लोग जो favorite remedy की प्रैक्टिस पे प्रैक्टिस करते हैं, तो उन लोगों का ये मानना रहता है कि हर एक डॉक्टर की, हर एक डॉक्टर मैं इसलिए नहीं कहूंगा क्योंकि favorite remedy जो है वो मेरे को अपने कैरियर में favorite remedy के तर्ज पर प्रैक्टिस करने वाले बहुत कम प्रैक्टिशनर मिले। तो favorite remedy मतलब क्या होता है, ये क्या तरीका है कि कुछ डॉक्टरों की कुछ मेडिसिन बहुत ही ज्यादा फेवरेट होती है और उस मेडिसिन के बारे में इनके जो विचार रहते हैं वो बिल्कुल फिक्स्ड आइडियाज होते हैं। और इनका ये मानना है कि ये जो रेमेडी है, ये जो दवा है जो कि मेरी फेवरेट है, उस डॉक्टर की फेवरेट है, मैं अपनी बात नहीं कर रहा हूँ, वो जो प्रैक्टिशनर है उसकी जो फेवरेट मेडिसिन है, उनका ये मानना है कि इससे मेरे को हमेशा अपने पेशेंट का ट्रीटमेंट स्टार्ट करना है। ये उनका एक धारणा रहती है, एक पूर्व धारणा रहती है कि वो हमेशा, जैसे कि एक एग्जाम्पल देता हूं कि किसी की बेलाडोना फेवरेट है, मतलब उनका ऐसा, उनने बेलाडोना को शायद इस तरीके से पढ़ा होगा या फिर ये उनके नॉलेज में कहीं से आया होगा, या फिर ये हो सकता है उनका कि ये हवा महल भी हो, ये हो सकता है उनका एक कंफ्यूजन। पर उनके दिमाग में क्या चीज है, उनके दिमाग में ये है कि belladonna is one of the most widely covered medicine. Belladonna एक ऐसी दवा है जो कि सिम्टम्स को बहुत वाइडली कवर करती है। और जब ये चीज उनके दिमाग में बैठी तो बेलाडोना उनकी हो गई एक favorite medicine, favorite remedy. अब वो कर क्या रहे हैं कि वो अपने हर केस के अंदर जब पेशेंट आता है, शुरू में पहली बार, तो ये व्यक्ति उसको अनकंडीशनली बेलाडोना दे रहे हैं। मतलब कोई भी केस आया, इनका ऐसा मानना है कि बेलाडोना जो है वो देने से या तो केस सही हो जाएगा या केस के अंदर की जो कॉम्प्लेक्सिटीज हैं वो कॉम्प्लेक्सिटीज खत्म हो जाएंगी, या belladonna as a intercurrent काम करने वाली है। बेलाडोना में नेक्स्ट जो अगला प्रिस्क्रिप्शन है, मतलब जो उसका जो सेकंड प्रिस्क्रिप्शन है उसका जो है वो शायद पाथ क्लियर कर दे। ऐसे करके बहुत सारे कंसेप्ट और बहुत सारे इनके तर्क होते हैं इसके पीछे। तो ये फेवरेट मेडिसिन जो भी बंदा डिसाइड करके रखता है, जो भी डॉक्टर हैं जो कोई favorite remedy के ऊपर प्रैक्टिस कर रहे हैं, जैसे कि मैं आ, नाम तो नहीं जानता, शायद वो जो यूजर थे उनको मैंने अपने चैनल से ब्लॉक करके रखा है। तो मेरे आर्सेनिक एल्बम के video पे बंदा मेरे को कमेंट करता है, मतलब मैंने आर्सेनिक के बारे में जो बातें बोली वो उससे थोड़ा सा एग्री था, थोड़ा सा एग्री नहीं था। वो एग्री इस चीज में नहीं था, बोले सर आर्सेनिक तो बहुत इंपॉर्टेंट दवा है, मैं अपने हर पेशेंट को आर्सेनिक देता हूं। अगर वो ये video देख रहे हैं तो वो अच्छे से समझ गए हैं कि मैं उन्हीं के बारे में बात कर रहा हूं जिनको मैंने वहां से ब्लॉक कर दिया था कमेंट सेक्शन से। तो उनने बड़ा मेरे को बहुत लंबा चौड़ा ज्ञान पेला। ज्ञान क्या पेला कि मैं अपने हर पेशेंट को आर्सेनिक देता हूँ, आर्सेनिक एक एंटीसोरिक है, आर्सेनिक एक एंटीसोरिक होने के साथ साथ आगे का जो ट्रीटमेंट का उसका पाथ क्लियर करती है। And I had very good experience with the arsenic album, specially in the duration of the pandemic and corona virus. तब से मेरा इतना प्रगाढ़ विश्वास है इस मेडिसिन पे कि मैं अपने हर केस की शुरुआत में देता ही हूं। अपने हर केस के अंदर एक पंद्रह दिन की मेडिसिन के बाद मैं आर्सेनिक देता ही हूं, या फिर क्रॉनिक केस के अंदर महीने में मैं एक बार आर्सेनिक एक हाई लेवल के डोज में वन एम वन एम में देता हूं। तो this is yet another example of what favourite remedy. इनकी जो favorite remedy है वो हो गई आर्सेनिक एल्बम। एक और मेरे को सज्जन मिले थे, ये काफी समय पहले की बात है, पांच छह साल पहले की बात है। उनने कहीं एलेंस की नोट में पढ़ दी पढ़ लिया था सल्फर के अंदर कि हमेशा क्रॉनिक डिजीज की स्टार्टिंग और एक्यूट डिजीज के ट्रीटमेंट का एंड सल्फर पे करना है। ये लिखा है एलेंस की नोट में कि you should always start the treatment of the chronic disease with sulphur and while you are treating any acute case, तो एक्यूट केस के सही हो जाने के बाद एंड में उसको लॉक करने के लिए सल्फर देना है। तो ये जो सज्जन मिले थे मेरे से, इनके भेजे में ये चीज बैठ गई कि भाई सल्फर तो बिल्कुल ब्रह्म है, बिल्कुल ब्रह्म। जैसे रावण बोलता था ना अहम ब्रह्मस्मि, ब्रह्म के समान हूं, ब्रह्म तुल्य हूं। इनको दिख गया वो वही ब्रह्मा जी दिख गए इनको सल्फर के अंदर। अब इनने क्या करा, हर केस के अंदर ये इनकी सल्फर बन गई favorite remedy. और तर्क भी है इनके पास, तो इनके पास बस एक तर्क है कि भाई एलेंस की नोट में ये बात लिखी थी, ठीक है। जबकि वो ये नहीं देख रहे कि सल्फर के अंदर भी कुछ लिखा है और सल्फर के अंदर ये लिखा है कि specially in the psoric cases when the well chosen medicine do not act, मतलब you have to give एनी अदर मेडिसिन जो आपके केस टेकिंग से निकली है, जब वो काम नहीं करेगी तो आपको सल्फर के बारे में, पर इनने वो नहीं पढ़ा, इनने पढ़ा क्या कि क्रॉनिक डिजीज की शुरुआत करना है सल्फर से, एक्यूट का खात्मा करना है सल्फर से। और इनके हिसाब से बोले सर दो ही तो डिजीज होते हैं, या तो एक्यूट होगा या क्रॉनिक होगा, दोनों के लिए तो एलेंस बोल रहे हैं। तो ये इनकी बन गई favorite remedy. क्या ये सही है, क्या ये गलत है? बिल्कुल गलत प्रैक्टिस है। ये मैं अपना ओपिनियन बता रहा हूँ। ये पहले अपन ने video के शुरुआती पार्ट में यही समझा कि favorite remedy क्या होती है, है ना। मतलब कोई ना कोई प्रैक्टिशनर, हर प्रैक्टिशनर की एक फेवरेट मेडिसिन होती है। आपकी भी कोई फेवरेट मेडिसिन होगी, मेरी भी है फेवरेट मेडिसिन, ठीक है ना। मैं भी कुछ मेडिसिन से बड़ा प्यार करता हूँ, मेरे को कुछ मेडिसिन से ऐसा लगता है कि ज्यादा यूजेबल है, बट आपके और हमारी फेवरेट मेडिसिन में और रियल भी रियली ये जो टॉपिक है favorite remedy, इसमें फर्क यह है कि ये प्रैक्टिशनर जो favorite remedy थेरेपी के ऊपर प्रैक्टिस करते हैं, ये अपनी favorite remedy बिना केस टेकिंग किए, बिना कुछ देखे, बिना कुछ सोचे, बिना कुछ समझे, ये हमेशा जब भी नया केस इनके पास आता है, ये ट्रीटमेंट की शुरुआत अपनी favorite remedy से करते हैं, वो चाहे बेलाडोना हो, सल्फर हो, कोई भी मेडिसिन। तो ये जो प्रैक्टिस है मेरे हिसाब से it is wrong. पहली चीज क्यों है रॉन्ग? सबसे पहली चीज कि हैनीमैन सर ने हमको ये सिखाया कि you have to be the unprejudiced observer. तो आप ये मतलब ये हैनीमैन ने बोला था अनप्रिजुडाइज्ड ऑब्जर्वर शुरू के अफोरिज्म में, मतलब जब हैनीमैन ने ऑर्गेनन समझाना चालू करा तो ये सबसे कुछ पहली बातों में से था कि you have to be the unprejudiced. अगर आप अनप्रिजुडाइज्ड होगे तो ही आप प्रॉपर केस टेकिंग। तो ये यहाँ पे तो हमारे डॉक्टर ये प्रिजुडिज्म की बिल्कुल पराकाष्ठा पे ये डॉक्टर बैठा है। क्यों बैठा है कि इसको मतलब ये he is not interested in hearing the complaint of the patient, ये बिल्कुल सुनना ही नहीं चाहते, क्योंकि ये इतने ज्यादा प्रिजुडाइज्ड हैं कि इनने एक मेडिसिन जो कि इनकी favorite remedy है वो ये सोच के बैठे हैं कि पेशेंट आएगा तो मैं यही मेडिसिन दूंगा। तो यहाँ पे एक रूल हम ब्रेक कर रहे हैं जो हैनीमैन ने दिया था कि ये अनप्रिजुडाइज्ड ऑब्जर्वर ये आदमी हो ही नहीं सकता। तो यहाँ पे ये पहली दिक्कत है। दूसरी दिक्कत, आपकी केस टेकिंग आप इनिशिएट ही नहीं करोगे in the proper way, in the proper manner. क्यों? क्योंकि आप तो भेजे में बिठा के बैठे हो कि कोई भी केस आए अपने को यही दवा देने का है। तो जब आपने सोच के रखा है कि अपन को यही दवा देने का है तो आप केस टेकिंग नहीं करोगे। जब आप केस टेकिंग नहीं करोगे तो you will not able to get the proper totality of symptom. दूसरी बात। तीसरी बात, इस बात के मात्र बीस परसेंट ही चांस होते हैं, या मैं बोलता हूं बीस से भी कम, कि पेशेंट जो सामने बैठा है वो इत्तेफाक से आपकी ही favorite remedy का पेशेंट था। मतलब अस्सी से नब्बे परसेंट केसेस के अंदर वो पेशेंट का रिक्वायरमेंट कोई और मेडिसिन थी। अगर आप टोटलिटी ऑफ सिम्टम करते, अगर आप टोटलिटी ऑफ सिम्टम करके केस टेकिंग करते, आप प्रॉपरली केस का एनालिसिस करते, तो हो सकता है कि उसकी आप ओरिजिनल मेडिसिन पे पहुंच जाते, पर आपने ऐसा नहीं करा, आपके दिमाग में एक मेडिसिन थी आपने वही दे दी। तो जो तीसरी प्रॉब्लम है कि you will start the treatment and the treatment of the patient with absolutely wrong medicine. अगर आप गलत मेडिसिन से ही ट्रीटमेंट स्टार्ट करेंगे, कितना अच्छा प्रोग्नोसिस होगा और आपका कितना अच्छा डेवलपमेंट होगा केस के दौरान ये आप लोग खुद समझ सकते हैं। तो दोस्तों ये थे वो तीन मेन कारण जिसके कारण मेरा ऐसा मानना और मेरा ऐसा सोचना है, जो favorite remedy करके जो एक टेक्निक है प्रैक्टिस की, जिसमें लोग अपनी favorite remedy से ही ट्रीटमेंट की स्टार्ट करते हैं, वो मुझे लगता है बिल्कुल गलत है। और आप लोगों को इस बारे में क्या लगता है, क्या favorite remedy के ऊपर प्रैक्टिस करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? क्या आप लोग मेरे तर्क से सहमत हैं या नहीं? क्या आप मुझसे एग्री करते हैं या नहीं करते हैं? और अगर आपके पास और कोई एग्जाम्पल हो कि आपने अपने करियर में किसी को favorite remedy पे प्रैक्टिस करते देखा हो, तो प्लीज उसको कमेंट सेक्शन में हमारे साथ शेयर करिए। ये था एक छोटा सा video favorite remedy के ऊपर, और आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद समय निकाल करके इस चैनल से जुड़ने के लिए और video को देखने के लिए। इस हफ्ते में आने वाले इवेंट और हर शनिवार को शाम को साढ़े चार बजे होने वाली लाइव स्ट्रीम में आप सबसे बहुत जल्द मुलाकात होती है। तब तक के लिए नमस्कार।